जो आपके ऊपर अभी छह महीने पहले हमला हुआ था, इसके बारे में कुछ बता सकते हो?
गाजियाबाद में एक जिहादी देवबंद से पैसे लेकर के और इटालियन पिस्टल लेकर के मेरी हत्या करने आया था।
पर हम रह रहे हैं एक डेमोक्रेसी में।
कौन सी डेमोक्रेसी है जरा बताओ?
आप नहीं मानते आप डेमोक्रेसी में रह रहे हो?
डेमोक्रेसी कौन सी की बात कर रहे हो? क्या डेमोक्रेसी होती है?
इंडिया एक डेमोक्रेसी है।
बिल्कुल डेमोक्रेसी नहीं। कहाँ डेमोक्रेसी है इस देश में?
बाबा जी, मैं सबसे पहले तो आपका नाम पूछना चाहूँगा।
अच्छा, शुरू करोगे तो अभी?
नहीं, अभी शुरू है सब कुछ, वो अलग करूँगा ही नहीं मैं।
अच्छा ठीक। MAHAMANDELESHWAR SWAMI PRABODHANAND GIRI,
नहीं, वो नाम जो आपकी माँ ने दिया था।
ये नहीं बताऊंगा।
क्यों? माँ ने दिया था, उस नाम से कैसी चला?
सन्यासी माने कोई नाम नहीं देती, माँ तो पैदा करती है। ठीक है। सन्यासी का नाम पूर्व जन्म का नाम इसलिए नहीं पूजा जाता कि उसका पूर्व जन्म का काम धाम नाम सब उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाता है, पिंडदान संस्कार किया जाता है।
हम्म, हम्म,
पिंडदान यानी पूर्व जन्म का मेरा बाप का नाम, माँ का नाम, पिता का नाम, सबका नाम वो सब समाप्त हो जाए, उसका पिंडदान हो जाए।
ठीक है जी। आजकल बाबाओं में बहुत कंपटीशन चल रहा है, बहुत सारे नए नए बाबा उभर के आ रहे हैं। आप अपना कंपटीशन किसे मान रहे हो?
असल में क्या है, जो बाबा हैं वो कालनेमी बाबा बहुत हैं और आपके मीडिया की उत्पत्ति के बाबा ज़्यादा हैं।
हम्म, ठीक है।
आप किसी को बाबा पैदा कर देते हैं क्योंकि मीडिया में विशेषता ये है कि पता नहीं लगता है कि जैसे बम निकलता है एक साथ वैसे बाबा निकल पड़ता है।
ठीक है।
और जो परंपरा से नहीं होता उसे हम कालनेमी कहते हैं।
ठीक है।
बाबा के स्वरूप में दिखाई देता है लेकिन वो बाबा नहीं होता। और फिर उनके स्कैंडल निकलते हैं। तो पहले आप उसे बाबा के नाते प्रोजेक्ट करते हैं, फिर उसके स्कैंडल के नाम पर प्रोजेक्ट करते हैं।
हम्म, हम्म।
तो मेरा किसी भी बाबा से कंपटीशन नहीं है। स्वामी प्रबोधानंद भारत में अकेला है और उसका कोई दूसरा नहीं है।
फंडिंग कहाँ से आती है?
फंडिंग तो आकाशवृत्ति होती है साधुओं की, और साधु आकाशवृत्ति से ही जीते हैं।
अच्छा। हम्म,
साधुओं कोई फैक्ट्री नहीं होती और साधु कोई व्यापार नहीं करते।
हम्म, हम्म।
जो व्यापार करते हैं वो साधु नहीं होते, ठीक है ना।
जैसे मेरे को ये बताओ, ये बाहर जो गाड़ी खड़ी है कहाँ से आई?
गाड़ी भक्तों ने देते हैं, गाड़ी भी आश्रम भी सारे भक्त लोग देते हैं जिनकी हमें आस्था निष्ठा होती है।
वक्त। अच्छा, ठीक। आजकल रेट क्या चल रहा है? जैसे गाड़ी के हाथ लगाने का क्या रेट है?
ये तो रेट आप तय करते हो कोई व्यापारी लोग हो तो रेट तो अपने यहाँ कोई तय होता नहीं।
फिर भी
अब आए तुम्हारे सामने ही आया चेला लेकर के आया और तो मेरी दक्षिणा भी दे के नहीं गया <laughs> कहने के बावजूद भी, समझे?
वो तो वो या तो फिर पेमेंट इतनी होगी कि बाद में चेक आएगा।
तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। और ये जो आपका सोचने का ढंग है वो जो आप लोग फर्जी बाबा बनाते हो ये उनके लिए ठीक बात है।
<coughs> हम्म, मैं देख रहा हूँ पहले जैसे आप जवान थे तो ये माला पतली थी, ये उम्र के साथ माला मो, मोटी होती जा रही है, इसका क्या है?
ऐसा है कि मालाएं तो टूटती रहती है, बनती रहती है, नहीं आती रहती है, सदा सर्वदा एक जैसी माला नहीं रहती।
नहीं तो ये रुद्राक्ष बड़े हुए ना।
अब ये जो माला है वो जापान के बता रहे हैं लोग, तो ये एक हमारा प्रेमी भगत लेके आया, उसने हमको पहना दी, तो उसकी इच्छा का उसका सम्मान रखने के लिए पहन ली।
अच्छा ठीक है।
कल तुम कोई दूसरी माला ले आओ सोने की, हीरों की, तो तुम्हारी पहन लेंगे हम, तो उसे ही पहन लेंगे।
और मैं वो छोटी वाली ले आऊँ तो?
ये तो आपकी श्रद्धा के ऊपर है।
जो आपके ऊपर अभी छह महीने पहले हमला हुआ था, इसके बारे में कुछ बता सकते हो?
पूरे विश्व में
हाँ।
एक खेल चल रहा है और वो खेल ये चल रहा है कि इस समय मानवता पर तलवार लटकी हुई है।
हम्म, ठीक है।
पूरे विश्व की मानवता खतरे में है और पूरी सा-, अ, विश्व की शांति खतरे में। उस शांति और मानवता खतरे में का कारण इस्लाम का जिहाद है।
ठीक है।
और ये मैंने पूरे विश्व में चिल्ला चिल्ला के पिछले दस साल से कि इस्लाम का जिहाद पूरी धरती के मानवता के लिए खतरा है, शांति के लिए खतरा है। ये उन जिहादियों को पता लग गया कि मेरी पोल खोलने वाला एक हिंदू रक्षा सेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष MAHAMANDELESHWAR SWAMI PRABODHANAND है। तब से पूरे विश्व का जिहादी मेरी हत्या करना चाहता है। वो चाहता है कि पोल खोल दी इस आदमी ने, तो इसके कारण से वो आए दिन हम पर हमला करने का प्रयास करते हैं। उसी क्रम में उन्होंने आज आठ महीने पहले गाजियाबाद में एक जिहादी देवबंद से पैसे लेकर के और इटालियन पिस्टल लेकर के मेरी हत्या करने आया था, लेकिन वो उसका असफल प्रयास रहा और मैं आपके सामने सुरक्षित हूँ। और वह उत्तर प्रदेश सरकार की सहयोग से, उत्तर प्रदेश सरकार की तत्परता से, उत्तर प्रदेश सरकार की पुलिस की तत्परता के कारण से आज वह जिहादी जेल में सड़ रहा है।
कभी सोचते हो कि अगर उस दिन वो गोली लग जाती तो?
तो फिर ईश्वर की जैसी इच्छा, गोली तो लगने के लिए है, तो गोली लिख लेगी तो लगेगी, लगेगी कहाँ, ये अलग बात है। तो वो तो अपने इरादे से आया था, लेकिन, अ, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है। और अगर मारने वाला ही बड़ा होता तो फिर उत्तर प्रदेश में जो मारने वाले थे आज वो खुद ही अपने जीवन के लिए रो रहे हैं, तरस रहे हैं।
बन ये किसके बारे में बात कर रहे हो आप?
जो उत्तर प्रदेश में जो, अ, जिहादी थे, जो आए दिन हत्याएं करते थे, आज वो अपनी हत्या से बचने के लिए कर रहे हैं। और कल सुना है कि चार पांच लोग घा-, जो रास्ता चलते लोगों को मारते थे, अतीक एंड कंपनी, वो अतीक एंड कंपनी पूरी धाराशाही हो गई है।
मेरे को एक बात बताओ, आजकल है ना हर चीज़ का कुछ ना कुछ फेवरेट होता है, जैसे फेवरेट गाड़ी कौन सी है, फेवरेट सब्जी कौन सी है। आपके फेवरेट भगवान कौन से हैं?
मेरा फेवरेट भगवान है जो भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित करेगा, और जो भी करेगा वो मेरा सबसे फेवरेट भगवान होगा।
नाम बताओ मेरे को।
क्योंकि मेरा दो सपने थे, एक स्वप्न है भगवान श्री राम के जन्म स्थान का पर भव्य दिव्य मंदिर का दर्शन मैं इन आंखों से करूं, और वो मुझे लग रहा है कि मुझे मेरा सौभाग्य होगा, मुझे देखने का अवसर मिलेगा।
सपने थे मतलब? तो आप कह रहे हो योगी जी है भगवान।
दूसरा मेरा सपना है कि भारत हिंदू राष्ट्र घोषित हो और पूरा विश्व भारत को हिंदू राष्ट्र माने। जो इस काम को घोषित करेगा मैं उसको अपना सबसे सुंदर देवता स्वरूप, भगवान स्वरूप उसको मानूंगा।
अगर हिंदू राष्ट्र बन जाता है तो उससे क्या फायदा है?
हिंदू राष्ट्र बनने से भारत की जो अनेकों समस्याएं हैं वो स्वतः समाप्त हो जाती हैं।
हम्म। कौन सी समस्या है?
जय प्रमुख रूप से भारत में एक बड़ी समस्या है, भारत के अंदर के लोग, भारत से बाहर के लोग सनातन संस्कृति पर आए दिन हमला करते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
सनातन संस्कृति समाप्त हो जाए, नष्ट हो जाए, इसके लिए आए दिन षड्यंत्र रचते रहते हैं। और जबकि भारत का मूल स्वरूप सनातन संस्कृति है, क्योंकि सनातन संस्कृति आदि है, इसीलिए अनंत भी है, इसका कोई अंत का समय भी नहीं है, जैसे आदि का समय नहीं है, प्रारंभ समय नहीं है। लेकिन लोग, कुछ लोग दुष्प्रवृत्ति के लोग ये सोचते हैं कि भारत से सनातन संस्कृति समाप्त कर दी जाएगी तो उनका जो है स्वप्न अधूरा रह जाएगा। भारत में, भारत को जिस दिन हिंदू राष्ट्र घोषित कर दिया जाएगा उस दिन हिंदू मुस्लिम का द-, दंगे खत्म हो जाएंगे और उसी दिन, अ, मंदिरों को तोड़ने का काम खत्म हो जाएगा। उस दिन आप कल्पना करेंगे भारत विश्व शांति की ओर पूरे विश्व को बढ़ाएगा, क्योंकि केवल केवल इस संस-, धरती पर सनातन संस्कृति ही विश्व बंधु की कल्पना करती है, वसुधैव कुटुंबकम की कल्पना करती है, सभी को समान दृष्टि से देखती है, सभी सुखी रहें, सभी प्रसन्न रहें, सभी निरोगी रहें, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे भवन्तु निरामया। ऐसा केवल केवल सनातन संस्कृति सोचती है। तो जिस दिन पूरे विश्व में सनातन संस्कृति तेज गति से फैलेगी तो वह विश्व शांति की ओर बढ़ेगा, और सनातन संस्कृति की ओर बढ़ने का मतलब है मानवता की प्रतिष्ठापना होगी, अर्थात लोग द्वेष करना बंद कर देंगे, युद्ध होने बंद हो जाएंगे। तो ये अगर चाहो तो क्या कोई परेशानी है?
नहीं, अगर जैसे अभी मानो कि जो गल्फ है, दुबई वगैरह जैसे देश हैं, ये पूरे इस्लामिक देश थे और इन्होंने अभी चारों तरफ से अपने दरवाजे खोल दिए कि पूरी दुनिया से लोग हमारे पास आए, यहाँ पे बसे, यहाँ पे हमारा कारोबार बढ़े। और बहुत से देश यही सब करने लग रहे हैं कि लोग आए हमारे पास, और हम जो हमारे पास जो लोग हैं हम उन्हें ही बाहर भेज रहे हैं कि मुस्लिम है तू बाहर निकल, तू, तू हिंदू है तू रुक जा, तू क्रिश्चियन है चल तू बाहर। तो ऐसे तो मतलब लोग तो कह रहे हैं कि और आ जाओ हमारे पास, और आ जाओ हमारे पास, और हम कह रहे हैं कि चले जाओ हमसे, चले जाओ हमसे।
नहीं, आप संशोधन कर लीजिए।
हमने कभी नहीं कहा कि मुसलमान यहाँ से चला जाए।
अच्छा।
हमने ये कहा कि यहाँ भारत में रहने वाला एक एक मुसलमान हिंदू है,
अच्छा।
ठीक है, वो पुनः हिंदू स्वरूप में आ जाए,
हाँ।
हमें कोई दिक्कत नहीं, नमाज पढ़े, ठीक है, नमाज पढ़े, अल्लाह चिल्लाए, लेकिन मस्जिद के साथ साथ में राम जी को अपना पूर्वज माने।
हाँ। हाँ।
इंडोनेशिया में भी मस्जिद है, लेकिन इंडोनेशिया में कभी मंदिर नहीं टूटता। केवल भारत ही है जहां मंदिरों पर हमला होता है, मंदिर तोड़ा जाता है। इंडोनेशिया तो पूरा मुस्लिम कंट्री है, वहां रामलीला होती है, वहां सरकार करती है, उनके अरुण गरुड़ एयरवेज है।
हाँ।
यहां सीता रीता गीता नाम रखने में दिक्कत होती है उनको।
तो ये तो फिर हिंदुओं की कमजोरी है ना, ये तो हिंदुओं की कमजोरी हुई।
और यहां है? हिंदू कमजोरी नहीं है। ये जो लोग धर्म परिवर्तन कर लेते हैं, परावर्तन कर लेते हैं, जिस दिन वो हिंदू संस्कृति से विलग होते हैं उस दिन उनका राष्ट्रांतरण हो जाता है, उनका इस देश से भी कोई लेना देना नहीं रहता। और जब उनका राष्ट्रांतरण हो जाता है तो फिर वो राष्ट्रद्रोह की तरफ बढ़ते हैं। और राष्ट्रद्रोह का बढ़ने का मतलब होता है मानवता की जिससे हत्या हो सकती हो वह काम करते हैं, शांति जिससे भंग होती हो वो काम करते हैं। जैसे वो कहते हैं जिहाद। जिहाद का मतलब क्या है? जिहाद का मतलब है काफिर की हत्या करना, सीधा शब्द है। और काफिर माने कौन? जो अल्लाह को ना माने, जो कुरान को ना माने, और जो पैगंबर को ना माने। लेकिन सनातन संस्कृति में जो राम को ना माने वो भी सम्मानजनक है, जो कृष्ण को ना माने वो भी सम्मानजनक है, जो राम और कृष्ण को माने हम उसका भी आदर करते हैं। और हम तो इतना तक सहन कर लेते हैं कि जो राम को गाली देता है हम उसे भी सहन कर लेते हैं। यह केवल सनातन संस्कृति में होता है, बाकी जगह नहीं होता। बाकी जगह क्या है? एक पुस्तक, एक यीशु को जो नहीं मानता वो शैतान है, जो अल्लाह को और कुरान को नहीं मानता वो काफिर है। शैतान को जीने का अधिकार नहीं है, काफिर की हत्या कर देना ही उत्तम है।
ये आपको शेर बहुत पसंद है क्या?
शेर बहुत है, शेर को तो शेर ही पसंद होगा, शेर को गीदड़ तो पसंद होगा नहीं।
शेर की प्रवृत्ति है कब्जा करना, पर हम रह रहे हैं एक डेमोक्रेसी में।
कौन सी डेमोक्रेसी है जरा बताओ?
आप नहीं मानते आप डेमोक्रेसी में रह रहे हो?
डेमोक्रेसी कौन सी की बात कर रहे हो? क्या डेमोक्रेसी होती है?
इंडिया एक डेमोक्रेसी है।
बिल्कुल डेमोक्रेसी नहीं। कहाँ डेमोक्रेसी है इस देश में?
आप वोट नहीं देते तो वो डेमोक्रेसी तो है।
वोट देते हैं, वोट देना डेमोक्रेसी थोड़ी है।
तो
क्यों, कहाँ है बताओ डेमोक्रेसी?
तो डेमोक्रेसी क्या है आपके हिसाब से?
वोट तो एक छलावा है।
अच्छा।
हाँ, वोट लेकर के छलावा करती है सरकारें चुनाव।
अच्छा।
हाँ, लोकतंत्र कहाँ जिसे आप डेमोक्रेसी कहते हैं?
आ
लोकतंत्र माने वोट देने के बाद जनता का निर्णय होना चाहिए, जनता का कोई निर्णय होता है तो फिर कहाँ डेमोक्रेसी?
हम्म, नहीं होता।
जैसे डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी के नाम से जनता को छला जाता है, ठीक है, डेमोक्रेसी के नाम से जनता को धोखा दिया जाता है।
अच्छा।
डेमोक्रेसी के नाम से जनता को लूटा जाता है। भारत में कोई डेमोक्रेसी काम नहीं करती। डेमोक्रेसी भारत के लिए दुर्भाग्य है वर्तमान में। जैसे मैंने कहा, सेकुलर हिंदुओं को छलने के लिए, धोखा देने के लिए, अत्याचार करने के लिए हिंदुओं के खिलाफ एक सेकुलर नाम का पैदा है राक्षस। वैसे ही इस देश में लोकतंत्र नाम का अब आप वास्तव में ये वो बुराई हो गया है।
तो क्या कर सकते हैं इसके लिए?
कुछ करना चाहिए आप जैसे युवा को कि देश का लोकतंत्र जैसे वास्तविक लोकतंत्र इसमें स्थापित हो भारत में। आप जैसे अगर युवा आगे आए क्रांतिकारी करने के लिए तो लोकतंत्र की दिशा और दशा बदल सकती है।
हम तो चाहते हैं कि
लोकतंत्र का मतलब होता है प्रजा का राज प्रजा के लिए, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, प्रजा के द्वारा, यही होता है ना।
हाँ, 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 हाँ।
लेकिन कहाँ है, कहीं दिखाई देता हो तो आप बता दो, मुझे तो इतने जीवन में कहीं दिखाई नहीं दिया। हाँ, प्रजा वोट देते हुए दिखाई देती है, मैंने वोट दिया, लेकिन प्रजा कुछ कर सकती है, करवा सकती है, ये सब मिथ्या है, झूठा है। नेता वोट लेकर के अपने ऐश और आराम करते हैं और देश के लिए उनको कोई जगह नहीं है। और भारत के जो नेता है वो गिरगिट से गिरा हुआ हो गया है। गिरगिट कला खाने के बाद रंग बदलती है, ऐसे घूमती है। नेता ऐसे भी नहीं घूमता, ऐसा खड़ा है तो खड़े खड़े ही रंग बदल लेता है नेता भारत का।
आप क्या चाहते हो, कौन बने अगला प्रधानमंत्री, कौन बने?
अगला प्रधानमंत्री इस समय देश को आवश्यकता है कि मोदी के बाद दूसरा प्रधानमंत्री बने तो केवल केवल ये योगी आदित्यनाथ बने। और योगी आदित्यनाथ भारत के लिए स्वर्णिम काल का प्रधानमंत्री साबित होगा।
आपका दोस्त है क्या योगी आदित्यनाथ? हाँ।
और मैं आपके चैनल से मैं योगी को अग्रिम प्रधानमंत्री बनने की शुभकामनाएँ देता हूँ, बधाई देता हूँ। भगवान ऐसे ही शक्ति और सामर्थ्य दे, उनको देश का प्रधानमंत्री बनाने का उनको अवसर दे।
अभी एक नीति तो और मोदी जी निकाल ही देंगे।
नहीं, मोदी जी बूढ़ा बूढ़े हो गए, पचहत्तर साल का हमारे यहाँ, अ, भारतीय जनता पार्टी में रिटायरमेंट का विधान है, तो वो अगले साल वो पचहत्तर साल के होने वाले हैं।
अच्छा।
और जब वो पचहत्तर साल के हो जाएँगे, और मोदी जी तो आदर्श पुरुष हैं, और आदर्श पुरुष कोई भी अपनी बात से विलग नहीं हो सकता, वो स्वयं सत्ता छोड़ के चले जाएँगे या सत्ता से पार्टी उनको मुक्त कर देगी, दोनों एक ही बात है। और उन्होंने पार्टी ने सत्ता से मुक्त किया या वो है सत्ता से मुक्त है, दोनों एक ही बात है, हमारे यहाँ कोई अलग बात नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी एक अनुशासित पार्टी है, और आप देख रहे हैं ये नियम बना के पचहत्तर के लोग राजनीति से बात जाएँगे तो चले गए ना। आडवाणी जैसे लोग जिनका भारतीय जनता पार्टी को ठीक है फर्श से इतनी लंबी ऊंचाई पहुँचाने वाला एक नेता जिसने शांतिपूर्वक, कोई विद्रोह नहीं हुआ भारतीय जनता में, अलग हो गए। तो मोदी जी तो उनके चेला है, उनके शिष्य हैं, उस परंपरा को मानने वाले हैं। मोदी जी अगले साल खुद ही रिटायरमेंट हो जाएगा, तो अगले साल हमको अगले एक पचहत्तर होने के बाद देश का प्रधानमंत्री चाहिए, तो योगी से बढ़िया प्रधानमंत्री दूसरा कोई हो नहीं सकता भारत में।
अमित शाह क्यों नहीं?
तो आप चाहे तो अमित शाह को बना ले, हमको मना करते हैं, हमको मना थोड़ी कर रहे हैं अमित शाह को।
नहीं, आपके हिसाब से क्यों नहीं?
ये तो देश की भावना है, मेरी अपनी भावना है, तुम्हारी अपनी। अगर मैं अमित शाह को भावना है तो अमित शाह को बना लो।
मैं तो चाहता हूँ राहुल गांधी बन जाए।
ये तो मेरे और आपके तय करने से नहीं होगा, ये देश की ही जनता तय करेगी।
हाँ। हाँ।
दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी का संसदीय बोर्ड तय तय करेगा।
हाँ।
मेरी भावना हो सकती है योगी प्रधानमंत्री का ने, लेकिन मेरी भावना से योगी प्रधानमंत्री नहीं बनने वाले। प्रधानमंत्री बोले बनेंगे संसदीय बोर्ड से, और संसदीय बोर्ड ने उनको महत्व देना शुरू कर दिया है, राष्ट्रीय नेता मान लिया है।
हाँ।
ये इस बात का प्रमाण है, कोई भी चुनाव, किसी भी प्रदेश का चुनाव योगी के बिना नहीं होता।
हाँ।
योगी आज राष्ट्रीय लीडर है और मोदी के बाद अगर किसी की भारत में डिमांड है तो केवल योगी की है।
हाँ।
ठीक है, अमित शाह भी देश का मजबूत गृह मंत्री है, ऐसा नहीं है कि अमित शाह, और अमित शाह छोड़ो, भारतीय जनता पार्टी में कितने अमित शाह हैं, कितने योगी हैं, अरे आपको पता नहीं है।
हाँ। हाँ।
वहां एक एक व्यक्ति योगी और मोदी जैसा और अमित शाह जैसा है, जिसको वहां बैठा देंगे तो पता लगेगा एक से एक ग्यारह निकला वहां।
आप इतने अच्छे वक्ता हैं, आप क्यों नहीं कोशिश करते राजनीति में?
क्या कोशिश करें?
कभी चुनाव लड़िए।
अच्छा, हम तो बिना चुनाव लड़े प्रधानमंत्री बना दो, जरूरी है चुनाव लड़े? प्रधानमंत्री बनने के लिए चुनाव की जरूरत ही नहीं होती। छह महीने तक तो प्रधानमंत्री रह ही सकते हैं बिना चुनाव के भी। अगर आपकी बात मानते हो तो मोदी जी से कहिए स्वामी प्रबोधानंद बिना चुनाव लड़ के प्रधानमंत्री बनने को तैयार है। आप जरा पत्रकार हो, हमारी बात भेजो, हम बन जाएंगे अगर बनाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं।
ठीक है सर, <clears throat> इसी नोट पे एंड करते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। एक बहुत ही, एक बार हंस के दिखा दो आप मेरे को।
अच्छा ठीक है,
<laughs> इतनी देर से आप सीरियस होकर बोले जा।
ठीक है, बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं।
मेरे चैनल का नाम बता दो
Confused idiots,
आगे। इडियट। हाँ बोल दो एक बार, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे।
हाँ भैया लाइव से लाइव चल रहा है।
लाइक शेयर सब्सक्राइब।
अच्छा, लाइट सेवा सब्सक्राइब,
हाँ, थैंक यू, थैंक यू जी।
थैंक यू, धन्यवाद।